हेलो, मैं मधु और आज का मेरा टॉपिक है कि क्या आपके Masculine आपसे नाराज़ होके बहुत दिनों तक रह सकते हैं। तो आंसर तो है नो। कभी-कभी हमें डर लगता है कि यस, जब हम लास्ट टाइम एक साथ थे, जब हमारा बबल फेस था, जब हम एक दूसरे के साथ अच्छे से मिल रहे थे, जब आपके Masculine आपको परस्यू कर रहे थे, सब कुछ कर रहे थे आपके साथ, और फिर धीरे-धीरे जब वो डिस्टेंस क्रिएट होना स्टार्ट हुआ, फिर ऐसे कुछ फाइट होना स्टार्ट होता है, फिर ऐसे कुछ मिसकम्युनिकेशन होना स्टार्ट होता है, तो धीरे-धीरे आप देखते हो कि आपके Masculine आपसे दूर जाना स्टार्ट करते हैं। कभी-कभी तो ऐसा होता है कि वो आपको कम्प्लीटली शट डाउन कर सकते हैं, आपको ब्लॉक कर सकते हैं और आपको पूरा से घोस्ट कर सकते हैं, कुछ भी रिस्पॉन्ड नहीं करेंगे। इस तरह का सिचुएशन जब होता है तो हम कभी-कभी बहुत ज़्यादा डर जाते हैं और एकदम से dark night of soul start हो जाता है और ऐसा लगता है कि ये कभी ठीक नहीं हो सकता, सब कुछ ख़त्म हो गया। इस तरह का डर जो है आपके ऊपर हावी होना स्टार्ट हो जाता है। तो अगर आप ऐसे सिचुएशन से जा रहे हो तो ये बताना चाहूँगा कि आपकी Twinflame आप ही हो। ऐसा कोई भी चीज़ नहीं है जो आपको आपके Twinflame से सेपरेट करके रख सकता है। जो भी separation या जो भी इस तरह का घोस्टिंग या लैक ऑफ कम्युनिकेशन आप देख रहे हो, ये सिर्फ एक इल्यूज़न है। कोई भी separation परमानेंट नहीं है। Separation का मेन इंटेंशन यही होता है कि आप आपके ऊपर काम करें एंड आप आपके अंदर अपने एनर्जी को असेंड करें और आप आपके डिविनिटी के साथ अलाइनमेंट में आए। That is the only purpose. और आपके Twinflame आपको अनकंडीशनली love करने के लिए बनाए गए हैं। वो कभी भी आपको छोड़ के, आपसे दूर रह के खुश नहीं रह सकते हैं। लेकिन ये जो प्रोसेस होता है, ये प्रोसेस होता है प्यूरिफिकेशन का। ये प्रोसेस जो आप जा रहे हो ये होता है Ascension का। इस टाइम पे ऐसा लगता है कि शायद आपको लगेगा कि आप पॉसिबल ही नहीं है, हो ही नहीं सकता। लेकिन ये सारे जो डर है, ये डर ही को अपने अंदर ख़त्म करना और इस डर से असेंड होके प्योर love में आना, यही आपकी Twinflame जर्नी का मेन पर्पस है। और अगर आप इसके थ्रू जा रहे हो, सिर्फ इतना मैसेज देना चाहूँगा कि आप आपके Twinflame को कभी खुद से दूर नहीं रख सकते हो ज़्यादा दिन के लिए, या वो आपसे ज़्यादा दिन के लिए नाराज़ नहीं रह सकते हैं। जैसे आप दिल से उनको चाहते हो तो उनका दिल भी बनाया गया है आपको चाहने के लिए।
लेकिन ये जो ब्लॉक जब आ जाता है, एनर्जेटिक ब्लॉक, जब वो फील नहीं कर पाते, जब तक अंदर से रियलाइजेशंस नहीं आते हैं अनकंडीशनल love का, तब तक ये सिचुएशन आपके सामने रहेगा। और यहाँ पे जो एट की ऑफ harmonious union जो जेफ एंड शलेया के बुक में दिया गया है, वो आठों जो गुण हैं harmonious union के relationship का, उसको आपको अपने अंदर एम्बॉडी करना है, अपने अंदर बिठाना है, which is you know something that only you can do. आप कर सकते हो अपने अंदर। कि हमें लगता है कि ये बहुत डिफ़िकल्ट है या इसको you know बहुत मेहनत करना पड़ेगा, बहुत टाइम लगेगा, लेकिन दूसरा भी तो सोचिए कि अगर आपका लाइफ है, आपके ट्रू love है, अगर आप इसके लिए नहीं करोगे तो फिर आप you know क्यों, मतलब फिर क्या पर्पस है आपके लाइफ का या अपने Twinflame जर्नी का। क्योंकि कहीं ना कहीं हमने अपने लाइफ में अपने Twinflame को चूज़ किया है और उन्होंने हमें चूज़ किया है, इसकी वजह से हम एक दूसरे के साथ आ रहे हैं। तो फिर ये जो नाराज़गी है वो नाराज़गी से काफ़ी बड़ा होता है आप दोनों का जो प्यार है, जो सोल डेप्थ में रहता है, सोल की गहराई में रहता है। तो आप देखोगे कि वो भी कुछ ना कुछ कोशिश करते हैं आपसे कनेक्ट होने के लिए और आपका दिल भी हमेशा उनके तरफ आगे बढ़ने के लिए आपको गाइड करता है। और थोड़ा सा सपोर्ट और थोड़े से अंडरस्टैंडिंग के साथ जब आप इस जर्नी को परस्यू करते हो और अपनी प्यूरिफिकेशन करते हो और जानते हो कि, कि ये रिलेशन को आगे मैनिफेस्टेशन तक ले जाने के लिए क्या चाहिए और किस तरह से आप इसको अपने दिल से हील कर सकते हो, अकेले हील कर सकते हो, तो फिर इस नाराज़गी को अपने consciousness में से हटाना इतना ज़्यादा तकलीफ़ नहीं है। ऐसे बहुत सारे Twinflame हैं जो ऑलरेडी इस एनर्जी को हील करके यूनियन में आ चुके हैं, तो फिर आप भी कर सकते हो। आपको सिर्फ इतना करना है कि फर्स्ट चॉइस करना है और जो गॉड आपको सपोर्ट दिखा रहे हैं उस सपोर्ट के साथ आगे बढ़ना है। So connect with us, will help you, will guide you ये नाराज़गी को दूर करके दिल को जोड़ने के लिए। Thank you.